का करी दादा जब घर कुरिया ना आई है तो वैसे कटा रहा है कोनी में लगी अल्लाह बचाए।
आदमखोर खूंखार भेड़िए का बच पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है, क्योंकि मुख्य सचिव ने आदेश जारी कर दिए वन विभाग को, जैसे ही भेड़िया नजर आएगा उसे गोली मार दिए जाने के आदेश दे दिए गए हैं। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। दरअसल भेड़ियों की लगातार दहशत बनी हुई है। बहराइच के महसी इलाके में आपने देखा है कि एक रात पहले ही भेड़िए ने हमला किया था और उसमें एक मासूम बच्ची पर उसने हमला करते हुए वो हत्या कर दी और उसके बाद वो फरार हो गया, भाग गया वहां से। एक बुजुर्ग महिला पर भी उसने हमला किया, बुरी तरीके से लहूलुहान महिला को हॉस्पिटल एडमिट किया गया। अमावस्या की रात में ऐसा माना जा रहा था कि भेड़िया जरूर आएगा और भेड़िया आया, दबे पांव आया और दादी के साथ सो रही एक मासूम बच्ची पर, तकरीबन 5 से 6 साल इसकी उम्र है, जिस पर भेड़िए ने हमला किया, सीधे गर्दन पर वार किया भेड़िए ने और गर्दन से जैसे ही खून निकलने लगा बच्ची उठ गई, उसने शोर मचाया, दादी उठी, गांव के लोग जो कि पहरा दे रहे थे घर के बाहर उनकी नजर भी नहीं पड़ी, तुरंत वे दौड़ पड़े, शोर शराबा हुआ, लाठी डंडे के साथ भेड़िए पर हमला करने के लिए दौड़ पड़े और वो भेड़िया वहां से भाग गया। मासूम बच्ची की जान बच गई, तुरंत हॉस्पिटल लेकर गए, पूरा खून निकला हुआ था, पूरे गर्दन उसकी जख्म आ चुका था। अब आप पहले सुनिए उस दादी की दर्द, जो दादी बता रही है कि बच्ची मेरे साथ लिपट कर सो रही थी और भेड़िया कब घर के अंदर दाखिल होता है, कैसे दाखिल होता है, दबे पांव और किसी को भनक भी नहीं लगती है, बाहर पहरेदारी हो रही है लेकिन घर के अंदर भेड़िया आ जाता है। अब आप यहां से सोच सकते हैं कि भेड़िए कितने चालाक हो चुके हैं, दबे पांव खुखार भेड़िए बच्ची पर हमला करने आए। सुनिए पहले दादी की पीड़ा, दर्द और वो डर उसके चेहरे पर आप देख पाएंगे जो इस वक्त लगभग सभी के चेहरे में नजर आता है। दादी की कहानी उसी की जुबानी आप सुनिए, जब News18 संवाददाता पहुंचे मौके पर, ग्राउंड जीरो पर, और उस दादी से बातचीत की गई।
हमरे तीर रहा है पोती हमार, हमरे तीर रहा है, जो जैसे साहेब आवा है तैसे छीना पोती तो हम मार दी सिया घाटी थी।
पोती की घाटी पे मार दिया, गर्दन पे।
हाँ, हाँ, खून से सब सकता वो ही नहीं और हम अपने से ऐसे वो दादा दौड़िया हमरे पोती लेगा है, इतना से बचा पावा कौन मेरे के। का करी दादा जब घर कुरिया ना आई है तो वैसे कटा रहा है कोनी में लगी अल्लाह बचाए दी। अस्पताल नहीं कहीं है अब।
अच्छी
रोइए, रोइए मत, रोइए मत, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊं, ये जो ये, ये आपने गेट लगाया था, ये गेट,
ये ये गेट बंद रहा साहब।
गेट बंद था,
हाँ भाग ले।
ये गेट बंद था, इस गेट को चालाकी से हटा के साइड से आया है।
हाँ गिरा दी साहब, ऐसे पांजर से निकल आवा।
तो सुना आपने, दादी के चेहरे से साफ पता चलता है कि सब लोग कितने ज्यादा डरे हुए हैं। और ये डर इसलिए है क्योंकि भेड़िए सबसे ज्यादा जो निशाना है वो उनके निशाने पर छोटे मासूम बच्चे होते हैं। अब बहराइच के आसपास के क्षेत्र में ग-, भेड़ियों का जो दायरा है वो बढ़ चुका है। पहले 30-35 गांव थे, फिर 40 हुए, 45 हुए और अब 50 से 55 गांव हैं जो कि इस तरीके से डर के साए में जीने के लिए मजबूर हैं। अब ये 9 बच्चों की मौत के बाद ये 10वां बच्चा था जिस पर भेड़िए ने हमला किया था। आदमखोर भेड़िए की जो ब-, दहशत है वो इस कदर है कि अब ग्रामीणों के हौसले टूटने लगे थे। लेकिन इसी बीच एक बड़ा आदेश आया है मुख्य सचिव की तरफ से, जब ये कहा गया है वन विभाग की टीम को कि भेड़िया जैसे ही नजर आएगा उसको गोली मार दी जाए। इसलिए कहा जा रहा है कि आदमखोर भेड़िए का अब बच पाना नामुमकिन है। ग्रामीणों ने जब इस भेड़िए को देखा तो उन्होंने बताया है कि भेड़िया बहुत ही खूंखार है, अच्छा खासा हष्ट-पुष्ट है, बहुत बड़ा इसका शरीर है और बड़ा जबड़ा है, बहुत ताकतवर समझ में आ रहा था, जो कि मौका पाते ही मौके से भाग गया। और इस भेड़िए की दहशत इस कदर बनी हुई है कि आसपास के 51 गांव के लोग पूरी तरीके से दिन रात सिर्फ और सिर्फ पहरेदारी ही कर रहे हैं। न घर का कामकाज हो रहा है, न खेती किसानी हो पा रही है, न बच्चे स्कूल जा पा रहे हैं, क्योंकि भेड़ियों का डर बना हुआ है। और अभी ये स्पष्ट नहीं है कि कितने भेड़िए इलाके में घूम रहे हैं, क्योंकि अभी तो एक भेड़िया नजर आया है, आसपास के कुछ और ग्रामीण क्षेत्रों में भी भेड़ियों के पंजे के निशान पाए गए हैं। और इस वजह से माना जा रहा है कि ये एक भेड़िया नहीं है, एक से ज्यादा भेड़िए हैं जो कि इलाके में दहशत फैलाए हुए हैं। अब आप ये देखिए कि माना जा रहा था अमावस्या की जो रात होगी उसमें भेड़िए जरूर पहुंचेंगे, और ऐसा हुआ भी, घात लगाकर भेड़िए ने हमला करने की कोशिश की है। अमावस्या की रात का भेड़ियों से क्या कनेक्शन है वो आपको बता दें। दरअसल कहा जाता है कि अमावस्या पर सूर्य का तेज बहुत ज्यादा होता है और इस वजह से जब रात आती है तो जो हिंसक प्रवृत्ति के जानवर होते हैं उनमें और उग्र होता है, उनमें और ज्यादा गुस्सा आ जाता है, हिंसक प्रवृत्ति और ज्यादा बढ़ जाती है और यही कारण है कि गुस्सैल रवैये के चलते उस तरीके से हमले कर देते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि अमावस्या की रात शाह अंधेरा होता है, घोर अंधेरा होता है और इस अंधेरे का फायदा उठाकर भेड़ियों को मालूम है कि इस अंधेरे में बहुत ही आसानी से वो शिकार कर सकते हैं, अपना पेट भर सकते हैं। और यही कारण है कि अमावस्या की रात पर भेड़िए जरूर आते हैं शिकार करने के लिए और इसी मौके का फायदा उठाने की कोशिश वन विभाग कर रहा था, नजर बनाए हुए था, जाल बिछाया हुआ था, लेकिन भेड़िए ने उस जगह पर दस्तक दी जहां पर सिर्फ ग्रामीण मौके पर मौजूद थे और पहरेदारी कर रहे थे। हालांकि भेड़िए को पकड़ नहीं पाए, भेड़िया तुरंत यहां से भाग गया। बच्ची को उसने दबोचा, कुछ दूर घसीटा, लेकिन वो पकड़ नहीं पाया, बच्ची को ले जा नहीं पाया, वरना एक और मासूम की जान चली जाती। गनीमत ये रही कि वहां पर मौजूद लोगों ने तुरंत शोर शराबा करके उस मासूम बच्ची को बचा लिया। बच्ची को हॉस्पिटल एडमिट किया गया है, गले पर जख्म के निशान है, वहां पर खुद पूरा खून बहा हुआ है। और आप देखेंगे जब तस्वीरें आपको हम दिखाएंगे अभी ग्राउंड जीरो पर जब हमारे News18 के संवाददाता पहुंचे, उस दौरान ग्रामीणों का भी आप सुनिए, वहां के हालात कैसे थे, वो तस्वीर भी एक बार आप देखिए।
और दादी बच्चे को लेकर यहीं पर सोई हुई थी। आ, खून के कुछ निशान अभी आप यहाँ पर तस्वीरों में देख पा रहे हैं, कुछ ब्लड यहाँ पर है, जरा यहाँ पर तस्वीरों में देख पा रहे हैं। और ये मच्छरदानी है, देखिए गोला दागे जा रहे हैं, पटाखे दागे जा रहे हैं, वन विभाग के अधिकारी है पटाखे दागने जो आवाज आ रही है। दरअसल अगर आसपास भेड़िया है तो यहाँ से भाग जाए, इसलिए ये पटाखे दागे जा रहे हैं। एक फिर तस्वीर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, देखिए आ, ये मच्छरदानी है जो लगाया गया था, भेड़िया ने जब अटैक किया तो ये मच्छरदानी यहाँ से हट गया। कहा ये देखिए, ये है भेड़िए के पंजे का निशान, आदमखोर भेड़िए के पंजे का निशान। देखिए तस्वीरों में, भेड़िया इस साइड से आया था कि उधर से आया था, किधर? यानी देखिए एंटर किया यहां से भेड़िया, इधर से होके उसके पंजे का निशान यहां, और मासूम को यहां पर लेकर लेटे हुए थे। हाँ, मासूम को इस जगह पर, तो मासूम को इस जगह पर लेकर लेटे हुए थी दादी, दादी यहां थी, भेड़िए ने आकर मासूम को पकड़ा।
तो देखा आपने किस तरीके से भेड़िए के पंजे के निशान साफ तौर पर दबे पांव भेड़िया आया, हमला किया, भाग गया। अब वन विभाग की टीम के लिए, राजस्व की टीम के लिए, पुलिस प्रशासन के लिए ये बहुत बड़ी चुनौती बन चुका है कि किस तरीके से भेड़िए को पकड़ा जाए या फिर किस तरीके से निशाने पर आए और सीधे तौर पर गोली मारने के जो आदेश दिए गए हैं इस पर अमल किया जाए। आसपास के इक्यावन गांव इस वक्त दहशत के साए में हैं और कोशिश यही है कि कितनी जल्द इस भेड़िए को पकड़कर जंगल की तरफ ले जाया जाए या फिर खात्मा किया जाए। तो डर, खौफ और इस भेड़िए की वजह से लोगों का जीना मुश्किल हो गया है। देखना यही है कि वन विभाग की टीम को कब तक इन भेड़ियों से सफलता मिलती, कब तक लोग राहत की सांस लेते हैं, चैन की नींद सोते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में कच्चे मकान, कच्चे दरवाजे होने की वजह से भेड़ियों के लिए बहुत आसान हो जाता है घर के अंदर दाखिल होना और किसी मासूम का को अपना निवाला बना लेना। लेकिन अब आपको और ज्यादा सतर्क रहने की, सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि आपको अपने बच्चों की सुरक्षा करना है, क्योंकि बच्चे ही पहला शिकार है इन भेड़ियों के, और बच्चों को आपको बहुत ज्यादा सुरक्षित रखना है, आपको सतर्क रहना है, पहरेदारी करना है जब तक इन भेड़ियों का खात्मा नहीं हो जाता या फिर जब तक ये भेड़िए वन विभाग के जाल में नहीं फंस जाते हैं। सतर्क रहिए, सुरक्षित रहिए, सावधान रहिए। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क की टीम के साथ। नमस्कार।